आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
तांबे के एक दो मीटर लंबाई के तार में एक मिलीमीटर वृद्धि की जाती है। यदि खींचे हुए तार में संचित समस्त ऊर्जा ऊष्मा में परिवर्तित हो जाती है तो तार के ताप में वृद्धि ज्ञात कीजिए। Y बराबर बारह, ये एक्चुअल में यहाँ पर ये y एक्चुअल में ऐसा है दोस्तों, ये मिस्टेक हो गया थोड़ा, बारह गुणित दस के घात दस, ठीक है, न्यूटन प्रति मीटर का वर्ग, ठीक है। तांबे का घनत्व तो यहाँ पर दिया हुआ है, ठीक है, नौ गुणित दस के घात तीन किलोग्राम प्रति मीटर क्यूब, और विशिष्ट ऊष्मा भी दिया है सी बराबर शून्य दशमलव चार दो दस के घात तीन कैलोरी, ठीक है, प्रति कैलोरी प्रति किलोग्राम, ठीक है, प्रति किलोग्राम प्रति डिग्री सेंटीग्रेड, इस तरीके से दिया है दोस्तों, कैलोरी में ये दिया है, ठीक है। तो इस तरीके से हमको क्या है दोस्तों, इस प्रश्न में ज्ञात क्या करना है कि एक तांबे का तार दिया है दोस्तों, ठीक है, उसकी लंबाई देखिए दो मीटर दी हुई है, ठीक है, लंबाई इसका दे दिया है दो मीटर, ठीक है, और एक मिलीमीटर की वृद्धि होती है, ठीक है, एक मिलीमीटर की। तो यदि खींचे हुए तार में जो समस्त संचित ऊर्जा है दोस्तों ऊष्मा में परिवर्तित हो जाती है तो तार के ताप में वृद्धि ज्ञात कीजिए। तो पहले तो हम निकालते हैं दोस्तों तार में संचित ऊर्जा। तो ये सूत्र हमको मिलता है दोस्तों, खींचे हुए तार में जो संचित ऊर्जा है एक बटा दो वाई मतलब यंग प्रत्यास्था गुणांक विकृति का वर्ग, ठीक है। तो इसमें अगर मान रखते हैं एक बटा दो और हमारा वाई कितना है दोस्तों, देखिए बारह गुणित दस के घात दस, ठीक है, और विकृति क्या हो जाएगी दोस्तों, डेल्टा एल बटा एल है ना, इसका वर्ग। तो यहाँ से देखिए कितना हो जाएगा तो, तो ये यहाँ से आप कटा सकते हैं दो छक्का बारह है ना, तो छः गुणित दस के घात दस, और विकृति हमको कितना मिला है दोस्तों, देखिए डेल्टा एल एक एम एम है ना, और एल दो मीटर है। तो एक एम एम का हम क्या लिख सकते हैं दोस्तों, मीटर बदलने के लिए एक बटा एक हजार, ठीक है, ये, और नीचे में हमारे यहाँ दो है, ठीक है दोस्तों, तो ये इस तरीके से मिल जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब कितना हो जाएगा दोस्तों, देखिए छः गुणित दस की घात दस और एक बटा ये कितना एक दो तीन है ना, तो दस की घात तीन का वर्ग क्या आ जाएगा, दस की घात छः, ठीक है, और ये दो दूनी चार, तो दो दूनी चार, दो तिया छः, और दस की घात छः यहाँ से काट दोगे तो दस की घात चार मिल जाएगा, ठीक है। तो तीन बटा दो है ना, तीन बटा दो मतलब इसको आप एक दशमलव पाँच लिख सकते हैं, दस की घात चार। तो ये देखिए कुल जो संचित ऊर्जा है दोस्तों हमको इतना मिल गई, ठीक है, एक दशमलव पाँच गुणित दस के घात चार, ये हमको किस में मिल गई दोस्तों, जूल में।
अब प्रश्न अनुसार क्या बोला है दोस्तों, जो कुल संचित ऊर्जा है ना वो ऊष्मा में परिवर्तित हो जाती है, ठीक है। तो E बराबर एम सी डेल्टा टी, ठीक है, एम द्रव्यमान हो जाएगा, सी उसका विशिष्ट ऊष्मा, डेल्टा टी तापमान में परिवर्तन, ठीक है। तो ई हमको मिला एक दशमलव पाँच गुणित दस के घात चार जूल। एम देखिए द्रव्यमान हमको दिया क्या है दोस्तों, इसमें नहीं दिया है, ठीक है। तो इसको कैसे करेंगे दोस्तों, इसको हम लोग लिख सकते हैं घनत्व गुणित आयतन, ठीक है। एम को लिख दिया हमने सी डेल्टा टी। यहाँ पर देखिए दोस्तों जो ई मिला है ना, ये प्रति एकांक आयतन मिला है दोस्तों। अगर इसको हम लोग आयतन से गुणा कर देंगे दोस्तों तो ये हमको कुल संचित ऊर्जा मिल जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग आयतन से इसमें गुणा करेंगे दोस्तों, ठीक है। तो दोनों तरफ ये जो V है ना ये कट जाएगा दोस्तों, ठीक है। तो हमको क्या मिलेगा, एक दशमलव पाँच गुणित दस के घात चार, घनत्व तो हमको कितना दिया है नौ गुणित दस के घात तीन, ठीक है। और C कितना दिया है दोस्तों, C शून्य दशमलव चार दो गुणित दस घात तीन कैलोरी, शून्य दशमलव चार दो गुणित दस के घात तीन कैलोरी प्रति किलोग्राम प्रति डिग्री सेंटीग्रेड। तो देखिए दोस्तों ये कैलोरी में दिया है, है ना, और इधर हमारा जूल में आ रहा है उत्तर, है ना। ये हमको कैलोरी में दिया है दोस्तों, है ना। इसको जूल में बदलने के लिए क्या कर देंगे दोस्तों, चार दशमलव दो से हम लोग क्या कर देंगे दोस्तों, गुणा कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारा जूल में बदल जाएगा दोस्तों, ठीक है। ठीक है दोस्तों, अब इसके बाद यहाँ पर डेल्टा टी देखते हैं, है ना। डेल्टा टी हमको यही तो निकालना है दोस्तों, ठीक है। तो अब डेल्टा टी बराबर हमको क्या मिल जाएगा दोस्तों, देखिए एक दशमलव पाँच गुणित दस के घात चार, ठीक है। नीचे में हमारा क्या आ जाएगा, नौ गुणित दस के घात तीन, शून्य दशमलव चार दो गुणित दस के घात तीन, और ये चार दशमलव दो, ठीक है। अब इतना को अगर हम लोग हल करते हैं दोस्तों तो ये कितना आ जाएगा दोस्तों, तो ये हमको मिलता है नौ दशमलव चार चार डिग्री सेंटीग्रेड दोस्तों, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दस की घात भी रहेगा दोस्तों, ठीक है। ये बहुत कम मिलेगा दोस्तों ये टेम्परेचर, ठीक है। इसमें दस की घात ऋण चार भी आता है दोस्तों, ठीक है, डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो यही हमारा उत्तर हो जाएगा दोस्तों इस प्रश्न का, ठीक है। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।